Hello friends, welcome back to the next video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में फिर से हम लोग Hindi 100 marks class 12th इसका पहला चैप्टर यानी कि बातचीत, जिसके लेखक हैं बालकृष्ण भट्ट। बालकृष्ण भट्ट, इसका जो इम्पोर्टेंट Objective questions होगा इसको हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए बढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन जैसा कि आप देख पा रहे हैं, बालकृष्ण भट्ट किस काल के रचनाकार हैं? बालकृष्ण भट्ट किस काल के रचनाकार हैं? तो चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर ए है आदिकाल, ऑप्शन नंबर बी है भक्तिकाल, ऑप्शन नंबर सी है रीतिकाल और ऑप्शन नंबर डी है आधुनिक काल। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं 2018 में ये पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन। तो इसका अगर राइट आंसर आपको पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि आधुनिक काल। बालकृष्ण भट्ट आधुनिक काल के रचनाकार हैं। ध्यान रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बालकृष्ण भट्ट की रचना बातचीत क्या है? तो जिस चैप्टर के बारे में अभी हम लोग बात कर रहे हैं यानी बातचीत, ये बालकृष्ण भट्ट की रचना है। ये क्या है? एकांकी है, कहानी है, यात्रा संस्मरण है या ललित निबंध है? तो अगर आपको आंसर पता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि ललित निबंध है। यह एक ललित निबंध है, ध्यान रखेंगे, बातचीत एक ललित निबंध है। ये भी क्वेश्चन 2018 एनुअल एग्जाम में पूछा जा चुका है, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बातचीत शीर्षक निबंध के निबंधकार का नाम बताएँ। बातचीत शीर्षक निबंध, जैसा कि अभी हम लोगों ने देखा ये क्या है, एक ललित निबंध है। तो बातचीत शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन है? तो जैसे कि आप चार ऑप्शन देख पा रहे हैं। ऑप्शन नंबर ए है बालकृष्ण भट्ट, ऑप्शन नंबर बी है Chandradhar Sharma Guleri, option number C है रामधारी सिंह दिनकर और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर की बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि बालकृष्ण भट्ट। बातचीत के जो निबंधकार हैं वो बालकृष्ण भट्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आप देख पा रहे हैं, बालकृष्ण भट्ट का जन्म कब हुआ? बालकृष्ण भट्ट का जन्म कब हुआ? तो ऑप्शन नंबर ए है 23 जून 1843 और ऑप्शन नंबर बी है 23 जून 1844, ऑप्शन नंबर सी है 23 जून 1845 और ऑप्शन नंबर डी है 23 जून 1846। तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 23 जून 1844 को बालकृष्ण भट्ट का जन्म हुआ था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके बोर्ड एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, बालकृष्ण भट्ट का निधन कब हुआ, यानी कि बालकृष्ण भट्ट की मृत्यु कब हुई थी? तो ऑप्शन नंबर ए है 20 जुलाई 1912, ऑप्शन नंबर बी है 20 जुलाई 1913, ऑप्शन नंबर सी है 20 जुलाई 1914 और ऑप्शन नंबर डी है 20 जुलाई 1915। तो अगर आपको राइट आंसर पता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। अगर इसका फिफ्थ नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर की बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 20 जुलाई 1914 को उसका निधन हो गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें कह रहा है बालकृष्ण भट्ट का निवास स्थान कहाँ था, यानी कि वो कहाँ के रहने वाले थे। तो ऑप्शन नंबर ए है Samastipur Bihar, option number B है Patna Bihar, option number C है वाराणसी उत्तर प्रदेश और ऑप्शन नंबर डी है इलाहाबाद यानी कि प्रयागराज उत्तर प्रदेश। तो अगर इसका राइट आंसर आपको पता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि इलाहाबाद उत्तर प्रदेश इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो आपको प्रयागराज उत्तर प्रदेश भी ऑप्शन में दे सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कह रहा है बालकृष्ण भट्ट ने मोटा मोटी यानी कि लगभग कुल कितने निबंध लिखे थे। बालकृष्ण भट्ट कुल कितने लगभग निबंध लिखे थे? तो ऑप्शन नंबर ए है 1000, ऑप्शन नंबर बी है 1001, ऑप्शन नंबर सी है 1002 और ऑप्शन नंबर डी है 1003। तो इसका अगर राइट आंसर की बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, sorry option number A यानी कि 1000, यानी बालकृष्ण ने लगभग निबंध लिखे थे 1000 निबंध लिखे थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, बालकृष्ण के पढ़स प्रहसन का नाम बताएं। बालकृष्ण के प्रहसन का नाम बताएं। तो जैसा कि ऑप्शन नंबर ए देख पा रहे हैं, जैसा काम वैसा परिणाम। ऑप्शन नंबर बी ये तीनों यानी कि नई रोशनी का विष, आचार विडंबन और जैसा काम वैसा परिणाम, ये तीनों। ऑप्शन नंबर सी है नई रोशनी का विष और ऑप्शन नंबर डी है आचार विडंबन। तो इसका अगर राइट आंसर की बात करें तो कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी यानी कि ये तीनों, जैसा काम वैसा परिणाम, नई रोशनी का विष और आचार विडंबन, ये बालकृष्ण के प्रहसन है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ऐसा क्वेश्चन आ सकता है जो इनमें से कौन बालकृष्ण के प्रहसन नहीं है। तो आपको ये तीनों ऑप्शन में दिया हुआ रहेगा और एक कोई दूसरा रहेगा तो उसमें आपको टिक कर देना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे कि आप देख पा रहे हैं, कह रहा है कौन सा उपन्यास बालकृष्ण भट्ट ने नहीं लिखा था। कौन सा इनमें से कौन सा उपन्यास बालकृष्ण भट्ट ने नहीं लिखा था? तो ऑप्शन नंबर ए है रहस्य कथा, नूतन ब्रह्मचारी, सौ अजान एक सुजान। ऑप्शन नंबर बी है अजातशत्रु, ऑप्शन नंबर सी है गुप्त वैरी, रसातल यात्रा और उचित दक्षिणा और ऑप्शन नंबर डी है हमारी घड़ी सद्भाव का अभाव। तो इनमें से कौन सा उपन्यास बालकृष्ण भट्ट ने नहीं लिखा था? तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि अजात शत्रु, उन्होंने ये उपन्यास नहीं लिखा था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज़रूर ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है खाली जगह को भरें। अनेक प्रकार की शक्तियाँ जो वरदान की भांति ईश्वर ने मनुष्य को दी है उनमें डैश भी एक है। यानी कि बहुत सारी शक्तियाँ वरदान के रूप में ईश्वर ने मनुष्य को दी है, उनमें से इनमें से कौन सा भी एक शक्ति है, उनमें वो वो एक शक्ति इनमें से कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर ए है स्पर्श शक्ति, ऑप्शन नंबर बी है श्रवण शक्ति, ऑप्शन नंबर बी है वाक शक्ति और ऑप्शन नंबर डी है घ्राण शक्ति। तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, यानी कि वाक शक्ति, यानी कि बोलने की शक्ति। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एडिसन का मत क्या है? एडिसन का क्या मत है? तो ऑप्शन नंबर ए है सच्ची बातचीत तीन व्यक्तियों में भी हो सकती है, ऑप्शन नंबर बी है असल बातचीत सिर्फ दो व्यक्तियों में ही हो सकती है, और ऑप्शन नंबर सी है झूठी बातचीत चार व्यक्तियों में होती है, और ऑप्शन नंबर डी है सच्ची बातचीत पांच व्यक्तियों में भी हो सकती है। तो इसका अगर राइट आंसर की बात करें तो कौन सा हो जाएगा? एडिसन का मत कौन सा है? तो option number B right answer हो जाएगा, यानी कि असल बातचीत सिर्फ दो व्यक्तियों में ही हो सकती है। तो ध्यान रखेंगे, ऐसा पूछा जा सकता है जो इनमें से एडिसन का मत कौन सा है। तो आपको ऑप्शन नंबर बी यानी कि असल बातचीत सिर्फ दो व्यक्तियों में ही हो सकती है, इसमें टिक लगा देना है। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोगों ने चैप्टर वन यानी कि बातचीत हिंदी 100 मार्क्स का इसको इसका जो इंपॉर्टेंट Objective क्वेश्चंस था इसको हम लोग इसमें कवर किए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको ऐसी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।